हेलो दोस्तों, मैं आपका भाई एस एस डी। आज अपने सामने खड़ी है all new generation 2022 Mahindra Scorpio variant की बात करें जेड टू वेरिएंट है, सबसे नीचे यही आता है बेस मॉडल, इससे नीचे कुछ नहीं आता, बाकी इसके ऊपर आते हैं। तो आज की वीडियो में इसी को कवर करेंगे। ये इसका सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, इसमें आपको ज़रूरत के सारे फीचर मिल जाते हैं। यहीं पर इसकी प्राइस की बात करें तो बारह लाख रुपये इसका प्राइस निकल के आया था पेट्रोल वेरिएंट का। यहीं पे इसके डीजल वेरिएंट में आप जाते हैं तो आपको साठ से सत्तर हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, आपका हो जाएगा डीजल वेरिएंट। इस तरह के हेडलाइट यूनिट है, नॉर्मल हेलोजन मिल जाता है, कोई भी एलईडी डीआरएल नहीं मिलता अपना। यहाँ पे जो ग्रिल है पूरी मैट ब्लैक फिनिश मिलती है, नया वाला महिंद्रा का लोगो, कोई भी क्रोम का यूज नहीं मिलेगा। अपर वेरिएंट में जाते हैं मिल जाता है। यहाँ पे हाउसिंग दी गई है, कोई भी फोग लैंप नहीं मिलता। इस तरह का रेडिएटर मिल जाता है, पूरा ऑल ब्लैक मिलता है अपना, कोई भी आपको सिल्वर स्किड प्लेट वगैरह नहीं मिलती है। इस तरह से है फ्रंट प्रोफाइल। ये अपना टायर साइज है। टायर की बात करें आपको स्टील रिम ऑफर किए गए हैं, कोई भी व्हील कैप नहीं मिलता। बेस वेरिएंट में सत्रह इंच की पूरी प्रोफाइल मिल जाती है। यहाँ पे फ्रंट में disc brake and rear side में अपने ड्रम ब्रेक मिलते हैं। यहाँ पे और भी हमको देखते हैं मैट ब्लैक मिलते हैं, कोई भी अपना क्रोम वगैरह नहीं मिलता। यहीं पे अपने इंडिकेटर की प्लेसमेंट मिल जाती है। A plus B B plus C plus black out मिलते हैं, कोई भी क्रोम नहीं मिलता। बड़े बड़े बॉटम मिलते हैं अपने। डोर हैंडल को देखते हैं तो यहाँ पे मैट ब्लैक फिनिश है। ये अपना फ्यूल फिलर कैप है, इसकी प्लेसमेंट इधर करी गई है को ड्राइवर साइड, जो कि अपना डीजल वेरिएंट है। अभी कुछ इस तरह की की मिलती है, सेंट्रल लॉकिंग नहीं है, नॉर्मल सी मिलती है। अच्छा है, आपको फ्लिप की ऑफर की गई है, अपनी बेसिक सी की मिलती है। ये इसका बेस मॉडल है अपना स्कॉर्पियो एन का, भाई लंबी चौड़ी लगती है, बहुत ज़बरदस्त है। यहाँ पे देखते हैं कुछ इस तरह की थी साइड। अब बैक प्रोफाइल की बात करें, कुछ इस तरह की बैक प्रोफाइल मिल जाती है। यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं अपने, रिवर्स लाइट, पार्किंग सेंसर दो, ये अपना स्पेयर व्हील टायर नीचे की तरफ प्लेसमेंट है अपने। यहाँ पे डोर हैंडल ब्लैक मिल जाते हैं अपने। इस तरह के टेल लैंप जो कि मस्त लगते हैं। बूट स्पेस को देखते हैं, कुछ इस तरह का बूट स्पेस मिल जाता है अपना, जो थर्ड रो होती है उसके बाद इतना बच जाता है। यहाँ पे अपना पीछे भी आपको नया वाला महिंद्रा का लोगो मिल जाता है, स्कॉर्पियो एन की बैजिंग, यहाँ पे हाइट स्टॉप माउंट लैंप, बड़ा सा स्पॉइलर। ये थी पूरी गाड़ी की लेंथ वगैरह आपकी स्क्रीन पर शो रही होंगी, जो भी लेंथ डायमेंशन मिल जाती है। इस तरह से है बैक प्रोफाइल। ओवरऑल ये जो वेरिएंट है बेस मॉडल भाई तबाही मचा देगा मार्केट में, ज़बरदस्त इसकी सेलिंग रहने वाली है, ज़बरदस्त बिकेगा जब भी आएगा। यहाँ पे देखते हैं इंटीरियर को देखते हैं, पूरा डुअल टोन में मिलता है अपना, जो कि ज़बरदस्त लगता है। सारे फीचर मिल जाते हैं। इंटीरियर को देखते हैं, यहाँ पे अपने चारों ही पावर विंडो मिल जाते हैं, यहाँ पे लोकल लॉक, चाइल्ड लॉक, तो सबकी प्लेसमेंट यहीं पे मिल जाती है, अपने सारे कंट्रोल मिल जाते हैं ज़रूरत के। यहाँ पे सीट की बात करते हैं, कुछ इस तरह की सीटिंग मिल जाती है आपकी, जो कि डुअल टोन में अपनी फैब्रिक सीट है, कोई भी लेदर रैप नहीं है। यहाँ पे अपना आर्मरेस्ट मिल जाता है, तो देखो इसके नीचे कितना सारा स्पेस है, दो बोतल स्पेस मिल जाते हैं। गियर नोक अपना सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ है, ये अपना डीजल वेरिएंट है। यहाँ पे देखते हैं मैनुअल है, कुछ इस तरह का सेंटर कंसोल मिल जाता है, कोई भी डिस्प्ले नहीं मिलती, हाउसिंग दी गई है अपनी। यहाँ पे स्टीयरिंग को देखते हैं, नया वाला महिंद्रा का लोगो, कोई भी आपको टिल्ट मिलता है, कोई भी टेलीस्कोपिक नहीं मिलता। स्टीयरिंग को देखते हैं, ये अपना कुछ इस तरह से मिल जाता है। ये जो कंट्रोल मिलते हैं अपने लाइट के कंट्रोल मिल जाते हैं। इधर के देखते हैं स्टीयरिंग में यहाँ पे अपना इसमें इधर देखते हैं तो अपने वाइफर के कंट्रोल मिल जाते हैं। स्टीयरिंग इस तरह से है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ इस तरह का लगता है अपना। रियर साइड की विंडो की बात करें तो यहाँ पे अपना इस तरह से मिल जाता है, पावर विंडो मिल जाती है, एसी के वेंट मिल जाते हैं, बेस वेरिएंट में एसी के वेंट मिल जाते हैं। क्या बात है। यहाँ पे देखते हैं अपना ये अपना अपना हेलोजन में एलईडी में पूरा आपको केबिन में मतलब पीछे मिलता है, पूरा एलईडी का सेटअप मिलता है अपना जो लाइट है। यहाँ पे देखते हैं आर्मरेस्ट मिल जाता है, हेडरेस्ट की दो का फोल्डर के साथ। हेडरेस्ट की बात करें चार पाँच मिलते हैं, जो बीच का है अपना पांचवा वो अपना फिक्स मिलता है, चार अपने एडजस्टेबल हेडरेस्ट हैं। इस तरह का ओवरऑल केबिन लगता है। बात करें तो जो गाड़ी के लुक हैं वो बहुत ज़बरदस्त लुक रखते हैं। तो जल्दी आपको मार्केट में देखने के लिए मिल जाएगी, इसकी बुकिंग भी स्टार्ट हो जाएंगी। ये इसका सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी ही भी है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।